हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? Nisha kitchen official में आप सबका स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाएँगे तिल का लड्डू। बहुत ही फ़ायदा करता है गुड़ भी और तिल भी। तो चलिए आज हम बनाते हैं तिल और गुड़ का लड्डू। तो चलिए यहाँ पे मैंने तिल 200 ग्राम और मैंने यहाँ पे 200 ग्राम गुड़ ले लिया है। तो तिल यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्राउन वाला है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पहले हम तिल को भून लेंगे। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। तो मैंने तिल डाल दिया है गाइस, आप देख सकते हैं। इसको हम अच्छे से भून लेंगे जब तक चिटकने ना लग जाए। तो जब ये चिटकने लग जाएगा तब जा कर के हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तब तक अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पे जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो देखने के लिए आपको हमेशा मिलती रहे गाइस। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा रेसिपी चाहिए। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से भून लिए हैं, अब आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देख सकते हैं अच्छे से एकदम भुना गया है हमारा तिल। तो चलिए अब हम यहाँ पे गुड़ को रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है और गुड़ को अच्छे से मैंने तोड़ लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे। तो ये देखिए मैंने तोड़ करके यहाँ पे डाल दिया है गुड़ को। और यहाँ पे मैंने गैस को लो फ्लेम पे ही रखा है। आप लोग भी लो फ्लेम पे ही रखिएगा ताकि गुड़ ना जले। तो ये देखिए अच्छे से हम इसको रेडी कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत धीरे धीरे एकदम अच्छे से गुड़ पिघल रहा है। तो इसको हम चलाते रहेंगे गाइस ताकि हमारा जो गुड़ है जो जले नहीं। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीक़ा से जो गुड़ है एकदम मेल्ट हो गया है। तो चलिए इसको हम पानी में चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा गुड़ जो है अच्छे से रेडी हो चुका है। चलिए अब इसमें हम तिल को डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम। तो इसी तरीक़ा से आप लोग भी बनाइएगा, बहुत ही इजी है। तो ये देखिए मैं अच्छे से ऐसे पिलास से पकड़ के ताकि गिरे नहीं, तो मैं इसे को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप भी देख सकते हैं बहुत आसान तरीका है बनाना, आप लोग भी बनाइएगा ज़रूर और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लड्डू तिल का कैसा लगा। तो चलिए अब इसको हम प्लेट में निकालते हैं। तो ये देखिए गाइस मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसका लड्डू रेडी कर लेंगे। गाइस बहुत ही फ़ायदा करता है तिल का लड्डू, तो आप लोग भी बनाइएगा ज़रूर और घर पे बहुत ही आसानी तरीक़ा से बन सकता है ये। तो ये देखिए बहुत अच्छा से लड्डू एकदम हम जल्दी जल्दी बना लेते हैं इसको। तो ये आप देख सकते हैं।
तो इसी तरीक़ा से हम सारा लड्डू बना लेंगे। तो गाइस ये चलिए हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा लड्डू बहुत ही एकदम सुपर टेस्टी बन के रेडी हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा एकदम लड्डू बना है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, take care. और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको लड्डू कैसा लगा। Bye bye.